बिहार समेत देश भर में लोक आस्था का महापर्व chhath धूमधाम से मनाया जा रहा है और आज डूबते सूर्य को अर्घ दिया मुख्यमंत्री nitish kumar ने। जी हाँ, तस्वीरें सामने आई है, nitish kumar नजर आ रहे होंगे आपको और उनके साथ देवेश चंद्र ठाकुर भी हैं और उनके बेटे भी नजर आ रहे हैं, nitish kumar के बेटे। और chhath पर्व में डूबते सूरज को अर्घ दिया जा रहा है। ये तस्वीरें आई है एक अणे मार्ग से, जहां nitish kumar ने अर्घ दे दिया है डूबते सूरज को। और डूबते सूरज को अर्घ देने के बाद nitish kumar पहुंचते हैं राजकीय अतिथि शाला जो है वहां, जहां ठहरे हुए थे बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda. उनके उनसे मिलने गए nitish kumar और उनकी ही गाड़ी में बैठकर फिर निकल गए नासरीगंज की तरफ। और गाड़ी में nitish kumar, JP Nadda पीछे बैठे थे, JP Nadda की ही गाड़ी थी और आगे वाले सीट पर सम्राट चौधरी डिप्टी सीएम बैठे हुए थे। और ये लोग निकल गए फिर नासरीगंज की तरफ, जहां पर JP Nadda के साथ nitish kumar ने chhath का लुत्फ उठाया स्टीमर से घूमकर। तस्वीरें उसकी भी सामने आई है, जिस तरीके से JP Nadda, nitish kumar, deputy CM Samrat Choudhary पहुंचे हैं एक ही गाड़ी से और उसके बाद स्टीमर पे चढ़कर जो है chhath का लुत्फ उठाया जा रहा है, जिसकी तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। तो महापर्व chhath है और जहां chhath का पर्व मनाया जा रहा है पूरे बिहार में जोर शोर से, जिसका सालों से इंतज़ार रहता है, साल भर लोग इंतज़ार करते हैं chhath का। और chhath में एक अलग ही उत्साह देखने को मिलता है बिहार में, खास करके क्योंकि लोग जो बाहर रहते हैं, चाहे वो कमाने के लिए चाहे वो पढ़ने के लिए, वो ज़रूर इस पर्व में यहाँ बिहार आते हैं, अपने परिवार के साथ chhath मनाते हैं। लेकिन बात अगर सियासत की करें तो सियासत भी तेज है, सियासत भी हो रही है। chhath तो एक बहाना है, लेकिन पीछे से काफ़ी ज़्यादा सियासत देखने को मिल रही है। एक तरफ जहां JP Nadda पहुंचे दिल्ली से संदेश लेकर, अमित शाह और नरेंद्र मोदी के संदेश को लेकर JP Nadda पहुंचे हैं nitish kumar के पास, nitish kumar से मुलाकात हुई है। चर्चा ये भी है कि नीतीश नाराज हैं और इसी नाराजगी को दूर करने JP Nadda एक बार फिर से पटना आए हैं। तो जहां एक तरफ मनाया जा रहा है nitish kumar को, सियासत हो रही है, गोटियां सेट हो रही है, वहीं जो है ये ऐसा इसीलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि एक तरफ JP Nadda nitish kumar की मुलाकात, JP Nadda पटना आते हैं chhath देखने का जो है, chhath देखने के लिए पटना आते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें लालू प्रसाद यादव की, तो लालू प्रसाद यादव भी अपने परिवार के साथ, क्योंकि chhath बीते कुछ सालों से नहीं मनाया जा रहा है राबड़ी आवास में, तो लालू यादव ने सोचा कि क्यों ना chhath का मज़ा लिया जाए, क्योंकि chhath के बड़े शौकीन हैं लालू यादव और अपने बेटों को उन्होंने लिया, tejashwi yadav, तेज प्रताप यादव को, और सांसद बेटी जो है मीसा भारती, उनको भी लिया, नतनी को लिया और जो संजय यादव हैं, जो राज्यसभा सांसद हैं आरजेडी से और थिंक टैंक कहा जाता है उनको, तेजस्वी के परछाई की तरह वो रहते हैं, उनको भी लिया और निकल पड़े अपने शुभचिंतकों के पास। ये बीते दिन, बीती रात की बात है और आज वो पटना सिटी की तरफ निकल गए। वहाँ पर गाय घाट है, वहाँ पर छठ पर्व को देखने के लिए लालू यादव सपरिवार निकल गए। तो पटना से पूरब की तरफ लालू निकले अपने रथ पर सवार होकर, वहीं पटना से पश्चिम की तरफ JP Nadda को साथ लेकर nitish kumar निकल गए छठ देखने के लिए। तो सियासत भी खूब हो रही है, छठ भी मनाया जा रहा है साथ में, लेकिन सियासत भी जारी है और ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला भी लगातार जारी है। देखते रहें Darsh News.